नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation. राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव पांच मामलों में सजा याफ्ता हैं। डोरंडा कोषागार के अवैध निकासी के मामले में भी लालू प्रसाद यादव को पाँच साल की सजा और 60 लाख रुपए का आर्थिक दंड लगाया गया था। मगर आपको बता दें कि आज राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव को जमानत भी मिल सकती है। हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि डोरंडा कोषागार अवैध निकासी के मामले में उनके वकील ने Jharkhand High Court में एक अर्जी दाखिल की थी और उसी अर्जी पर आज Jharkhand High Court में सुनवाई होने को है। सुबह 11 बजे तक इस सुनवाई पर बात हो जाएगी। मगर सबसे बड़ी खबर यही है कि आज तेजस्वी और तेज प्रताप की तरफ से दावत-ए-इफ्तार रखा गया है। रमजान का पाक महीना चल रहा है और इसके बीच लालू प्रसाद यादव के दोनों लाल ने दावत-ए-इफ्तार रखी है। वो इस दावत-ए-इफ्तार में ये दुआ जरूर करेंगे कि लालू प्रसाद यादव को आज बेल मिल जाए, क्योंकि सबसे बड़ा मामला था डोरंडा अवैध कोषागार की निकासी का, जिसमें लालू प्रसाद यादव को पाँच साल की सजा और 60 लाख रुपए का जुर्माना लगाया गया था। देखिए हमारी ये रिपोर्ट कि क्या सच में आज लालू प्रसाद यादव को जेल से बेल मिल सकती है या नहीं। चारा घोटाला के पांच मामलों में सजायाफ्ता राजद सुप्रीमो और bihar के पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव की जमानत पर Jharkhand High Court में आज शुक्रवार को सुनवाई होगी। यह मामला जस्टिस अपरेश कुमार सिंह की अदालत में सुनवाई के लिए सूचीबद्ध है। लालू की जमानत पर सुबह 11 बजे लालू के वकील और सीबीआई के वकील कोर्ट में अपनी दलीलें पेश करेंगे। डोरंडा कोषागार मामले में Lalu Yadav की जमानत का विरोध कर रहे केंद्रीय जांच एजेंसी सीबीआई की ओर से लालू की जमानत का विरोध करते हुए यह जवाब दाखिल कर दिया गया है। लालू प्रसाद यादव को आज जमानत मिलती है तो उन्हें जेल से बाहर आने का मौका मिल जाएगा। सीबीआई ने अपने जवाब में कहा है कि लालू प्रसाद यादव ने डोरंडा कोषागार मामले में कोर्ट द्वारा दी गई पाँच साल की सजा की आधी अवधि जेल में नहीं बिताई है। सीबीआई की विशेष अदालत ने Lalu Yadav को डोरंडा कोषागार से अवैध निकासी मामले में पाँच साल की सजा और 60 लाख का जुर्माना लगाया है। इस आदेश के खिलाफ लालू प्रसाद यादव ने Jharkhand High Court में अपील दर्ज की है। लालू प्रसाद यादव रांची के होटवार जेल के कैदी हैं, जिन्हें रिम्स में इलाज के लिए भर्ती कराया गया था। इलाज के क्रम में लालू प्रसाद यादव की एक किडनी फेल कर जाने पर उन्हें विशेष इलाज के लिए एम्स दिल्ली भेजा गया है। अभी लालू की हालत स्थिर बताई जा रही है। उनका क्रिएटिनिन लेवल पाँच से ऊपर पहुंच गया है। लालू की बेटी मीसा भारती दिल्ली में अपने पिता की देखरेख कर रही है। लालू के छोटे बेटे tejashwi yadav ने अपने पिता के शीघ्र स्वस्थ होने के लिए लोगों से दुआएं करने की अपील की है। तो राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव को आज थोड़ी राहत मिल सकती है। आपको बता दें कि चारा घोटाले के पांच मामलों में सजायाफ्ता लालू प्रसाद यादव की तबीयत भी लगातार खराब थी, जिसको देखते हुए उन्हें रांची के होटवार जेल से दिल्ली के एम्स के प्राइवेट वार्ड में शिफ्ट किया गया। वहां पर उनकी स्थिति स्थिर बताई जा रही है, मगर उनका जो क्रिएटिनिन लेवल है वो पाँच से ऊपर चल गया है। लगातार लालू प्रसाद यादव गंभीर बीमारियों से जूझ रहे हैं। डॉक्टरों का कहना है कि लालू प्रसाद यादव को सत्रह तरह की गंभीर बीमारियां हैं, मगर सबसे बड़ी बात यह है कि आज उनके छोटे लाल tejashwi yadav ने patna में दावत-ए-इफ्तार रखी है और तमाम जो महागठबंधन के नेता है वो वहां पर पहुंचेंगे और दावत-ए-इफ्तार में इफ्तारी करेंगे। सबसे बड़ी बात यह है कि tejashwi yadav ने यह बार बार कहा है कि लालू प्रसाद यादव के लिए उनके सभी समर्थक दुआएं करें ताकि वो जल्द से जल्द जेल से बाहर आ जाए। आपको ये भी बता दें कि सीबीआई के जो वकील हैं उन्होंने भी अपनी दलील पेश की है कि लालू प्रसाद यादव ने डोरंडा के अवैध निकासी के मामले में अपनी सजा आधी पूरी नहीं की है। इसी का हवाला देते हुए उन्हें फिलहाल जमानत नहीं देनी चाहिए। मगर आज सुबह ग्यारह बजे तक फैसला आ जाएगा कि क्या लालू प्रसाद यादव को जमानत मिलती है कि नहीं। उनकी तबीयत लगातार खराब चल रही है। आगे भी हम आपको ऐसे ही अपडेट देते रहेंगे। लगातार खबरों में बने रहने के लिए आप देखते रहिए News4Nation.